Fine Student Class No.39 Indian Polity तो पिछले Class No.38 में हम लोग Article 25 और कुछ Contemporary Issue देखा था सब दी माला Temple से सम्मदित Contemporary Issue Article 25 में हम लोग देखे थे तो इस Class में भी Article 25 के बारे में समझेंगे और अच्छे से Article 26 भी परने जा रहे है, 27 भी परने जा रहे है और 28 भी देखने जा रहे है दिटेल्स में, तो लेट्स स्टार्ट, देखो, तो बात आता है से कॉलरिजम का, है ना, और ये एक ऐसा वर्ड है, जो पर हमेशा कॉंट्रोफरसी की रियेट होता है, बाइस समझ रहो बाइस चलो, तो बहुत कॉंट्रोफरसी क्रियेट होता है, तो देखो आखिर कौम सा ऐसा आर्टिकल है भाले ही प्रियम्बल में हमने बाद में जो रहा हूँ तो मगर सेकुलर वाला चीज तो हमको आर्टिकल 25 में दिखता है कि को भी धर्म के हो सकते हो आपको भी प्रैक्टिस कर सकते हो करेक्ट मैं यहां पर देखते हैं सेकुलर इजम को लिए कितना कॉंपलेक्सिटी है भारत में तो इस उप्रैक्टिस का जाओगे यूरोप का देखोगे अमिर्का का देखोगे तो सेकुलर का मतलब अलग है वहां पर सेकुलर का मतलब क्या है कि चर्ज और गौवर्मेंट कोई मतलब भी नहीं एक दूसरे से है तो हमारा सच महीं सेकुलरिजम का मीनिंग बहुत अलग हो गया इसनेरी डिफिनेशन से देखा जाए तो यहां पर सब्सक्राइब कि आर्टिकल 25 में जो वर्ट सेकूलर का निकलेगा वहां से जो मीनिंग निकलेगा वो डूबियस के वह लब डावड इसका बहुत सरा मीनिंग से निकल सकता है इदि दिस्नेरी मीनिंग देखो गए तो दिस्नेरी मीनिग में क्या दिया गया है कि का इसको वेस्ट के छूपर का जो फिस्टेट का फिर से दोनों अलग चीज़ें तो एक दुस्रे से मतलब भी नहीं होना अच् सब्सक्राइब इसलिए देखो क्या बोला जाए इस आज नोट अनली कॉस्ट कन्फूजन अमंग्स टीचर पॉलिटिकल साइन जो इतने पॉलिटिकल जो साइन्स के टीचर है इतने जो बिद्वान होते हैं वह भी कन्फूज्ट यहां जो लौ है लौ वाले जो एक्सपर्ट वह भी कन्फूज्ट है ना इसका जानते हो कि पॉलिटिकल पार्टी लोग वेस्टेड इंट्रेस उठा लेते हैं इससे मिस्यूज कर लेते हैं एक है तो सेफ है जो नारा है यह फिर बटोगे तो कटोगे इस तरह का नारा चलता है लाजी सब सेकुलर का ही चोला है वह वह सबसे जणारा तो कांच्री में किसी ने तो कांच्रेजिट सबसे जणारा मिस्यूज करती है इस वर्ट को लेके समझे ना तो clear होना जरूरी है बच्छा लोग तब अब बात कहां पर आएगा फिर supreme court तक ही बात पहुंचे गई है and supreme court आएगा अपना nine judge के साथ और कहेगा कि देखो secular का मतलब यह है don't worry I'll give you the definition तो secularism का definition supreme court देगा बता हो समझे ना देखो यह क्या the state of confusion has been set at rest by authoritative pronouncement made by the supreme court in nine judge decision as follows तो वो अपना आके nine judge bench के decision से अपना को बताएंगे कि देखो secularism का मतलब यह है don't be confused secularism का मतलब यह होगा तो supreme court को दाना ही पड़ेगा ना तो आप देखो secularism देखो बहुत खास चीज़ है जो तुम समझते हो secularism का मतलब वैसा नहीं है secularism is entirely different मुझे तो लगता है कि जो उतने लोग सब बहस बाजी जो करता है secularism का मतलब हमको यह लगता है हमको वो लगता है यह लगता है सब आदमी का ही अपना अपना डेफिनसम होता है इधी तुमको समझना है secularism के बारे में कि क्या secularism है real में तो Supreme Court का judgment समझ जाओ और चुप चाब उसी को follow करो अपना बुद्धी मत लगाओ ठीक है नहीं तो खोलोगे तो फिर बात दूर तक जाएगा secularism का तो चलो Supreme Court का बात मानते हैं हम लोग भी secularism in India does not mean that states should be hostile to religion very very important but that it should be neutral as between the different regions इसका मतलब क्या है कि secularism भाद context का भाद में मतलब यह हुआ secularism जो है भाद में इसका मतलब यह हुआ कि state कभी भी एक religion या कोई भी religion को लेके hostile नहीं हो सकती है hostile का मतलब क्या है कि हम तोंको ख़तम कर देंगे against नहीं हो सकता है या कि state कोई भी एक religion या कोई भी भी बहुत सारी religion हो सकता है कोई भी religion को लेके hostile नहीं हो सकती against नहीं हो सकती नमो वान और इदम stand क्या होना चीए state का बहुत ही neutral stand होना चीए या कि एक religion और दूसरी religion के भीच में भेदवा होने होना चीए state के तरफ से यह दिया ऐसा है तो काहिए कि सेकुलर स्टेट है बास समझ पारे हो बच्चे लो क्या बोल रहा है हाँ कोटेड है बच्चे लो कोट में याद करना है सब चीज़ इसको ठीक है सुप्रिम कोट का यह है प्रनॉंसमेंट है यहाँ पे लोग कंफ्यूज करते है क्या बोला है कि हर एक इंडिविजल जो भारत में है चाहो फॉर्णर हो चाहो वो सिडिजन हो उसको पूरा अधिकार है प्रोफेस करने का प्रैक्टिस करने का अपने रिलिजन का कोई मालो की पूरा हिंदू डिवोटी है कट्ट हिंदू है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो सेकुलर नहीं है क्यों नहीं हो सकता है अपना रिलिजन क्यों ने प्रेक्टिस कर सकता है आदमें 100% क्यों ने बोल सकता है हम हिंदू क्यों थिलग लगा सकते हैं हम यह सकते हैं एक कट्टर हिंदू बहुत अच्छा मतलब वह वाला कट्रव नहीं है प्यूर मुस्लिम में बौलनौं एक हिंदू होगा एक बहुत तगडा हिंदू होगा जो हिंदू का बात करेगा उसा नहीं हो एसा नहीं और हमको पूरा अथिकार एकल 25 के यहाब सकते हैं जब को हमको अधिकार अपना प्राइक्वीं करने का तो उस से कुलर है जिए दुसरे धर्म को थोड़ी हम बोले कि तुम अपना प्रैक्टिस मत करो तुम भी अपना कर रहे हैं आया समझे भच्छे लोग यहीं फस्ता है पॉंत नमर्ट नमर्ट वे भस्ता है लोग तिलक लेकर आते हैं हबन करते हैं तो उस पर आरूप लगता है कि भाई सेकुलर कर नहीं है और क्यों है सेकुलर है वो अपना धर्म फोलो कर रहा है अचासे कहा हो मार्फिट कर रहा है दूसरे रिलिजिन के साथ तीसरा नमर्ट देगो बच्छा लोग दा नूट्रालिटी अब दे स्टेट वोड़ी विवालेट इव रिलिजन इस यूस्ट पॉलेटिकल और है और पॉलेटिकलाइन आफिर मर्फिट का मतलब यह स्टेट अभी मिस्यूज ना करे रिलिजन को पॉलेटिक्स के लिएिजिन का यूस्ट को रहा है यह थिश्चा पॉलेटिकल्स हो तो कहीं नहीं है सेकुलर डेमोक्रिसी के अगेंस्ट समझे तो पॉलिटिक्स और रिलिजन मिक्स नहीं होना चाहिए मां जानते हो कि सिच्यूशन क्या है राइट फ्रम इंडिपेंडेंटेंस से लेके अभी तक रिलिजन हाभी पढ़ी जाता है बोट एक सिंपल टूल है लोगों मोबलाइज करने का नहीं तो वह सेकुलर प्रेक्टिस टूट रहा है उस समय सचोब इदे पॉलिटिक्स में रिलिजन एंगल आ गया तो सेकुलर बहला चो फीचर से वो कट रहा है वो कम कम जोर हो रहा है इन दिस इस सेंस डैट सेकुलरिजम इस टूभी रिगार बहलत का जो सेकुलरिजम का जो डिफीनियेस अ बहुत ही ब्रॉड आ और प्योर हिंदू भी एक प्योर इस्लाम भी खुरिब ब्सक्रायव को आ प्योरिटिक्स में music Huh होना चाहिए religion का इधि politics में यूज हुआ religion का for the political cause or for political gain तो वो secular state नहीं माना जाएगा वो secular democracy का against समझ गया बच्चे लोग और state को कभी भी hostile नहीं होना सी होना चाहिए किसी भी religion को लेके all reasons are equal हा एक्दम neutrality maintain करना है state को that is the essence of words of secularism from the supreme court अब आते हैं debate देखो बच्चे लोग master debate है यह जो हम लोग पर रहे थे article 25 तो उसमें जो last point था right to propagate तो तो देखो हमेशा debate पर फस जाएगा अब देखो यह जो debate on propagation versus conversion देखो समझो बात को जो सवाल है तो यह सब्सक्राइब कर रहे हैं किसी भी तरीके से किसी भी दर्म के लोग देखिए जो राइट प्रोपागेट वर्ड है और उसके बाद क्या बोला है कि जो मध्यपरदेश में बच्चे लोग समझो बहुत इंपोर्टेंट चीज में बताने जा रहा हूं इंपी में जो उस समय का लेश लेशन था मध्यपरदेश में जो अपना विधान सभा जो लेश लेशन था बहुत सुंदर बनाया गया तो तो किस्चन जो लीडर्स जो चर्च के जो पादरी सब्सक्राइब फादर सब्सक्राइब उन्होंने कहा कि देखिए जो एंपी का जो जो लेश लेशन है वो कहीं ने कहीं आर्टिकल 25 का वाइलेशन है ये किस्चन लिडर्स लोग लेकर आये था देखो आब यहाँ समझो इस असर्शन फॉलड बाइड़ बाइड़ एजिटेशन इन पार्टिकुलर्ली अमेजिंग बिकॉस इट सीक्स तो अंडर्माइन सुप्रीम कोर्ट इन इस्टेनिस लॉव केस इन जनवरी 1977 विच हैड बिन ब्रॉट बाइड़ बाइड़ किस्चन फादर बोला है कि उसमें मद्यपर्देश का एक्ट में यह लिखा गया है बच्चे लोग कि कोई भी आदम को कर रहा किसी भी धर्म में फोर्स फ्राउट से देखो हाँ और एलोर्मेंट से मतलब क्या है कि लोब से कि हम तुमको एजुकेशन देंगे तुम्हारे बच्चे को यह तुमको घर देंगे तो फोर्स मतलब जबरदस्ती प्रेसर फ्राउड गलत तडिके से या लोब एलोर् लेगा यह मधियपरदस का लौँ है अब इसी चेलेंज कर दिया तुमारा उस केस में अब सुप्रीम कोड देखो आप सुप्रीम कोड होगा ना अब सुप्रीम कोड ने क्या करेगा कि इस तरह का जोबी इस्शू से सब को एक साथ लेगा और फैसला सुनाएगा यहां पर सिमिलर वही ओडिसा में इस तरह केस अच्छा सब्साइब और इसको भी क्रिस्चन कम्यूनिटी ने किस्चन कम्यूनिटीकी जो मैंबर्स ने इसको भी चैलेंज गया यही बात है अब देखो तो दोनों एक्ट को साथ में लिया सुप्रिम कोट ने सुप्रीम कोर्ट ने यह जो क्रिश्चन कम्यूनिटी का जो प्ली था उसको रिजेक्ट किया अच ऐसे सोरी होता है राइट प्रपागेट का मतब राइट तो कनवर्जन कब से हो गया सही तो है दोनों ही कॉंस्टिटिशनल वैलिडे दोनों ही लोग वैलिट है बागो यहां से बगा दिया उसको कि अधल कोट ने का जेखो ऐसा है कि अलेंग डाइट नेंग्डान के हिसाब साई बना ऐसे सही है वह साही है कोई दिक्यत नाई कोई प्रॉबलम नहीं है उसके लोग है अधो क्या पैसला सुना है यहां समूझ में आख सही तुमको तब फॉल्वाइंग आर्दा मेन जज्जमेंट्स प्रिपोजिशन बेस्ट अनावर कॉंस्टिशन अंडर विच अपना बात को फैला सकते हैं कोई अधिक्त न हैनीकि लिटु स्प्रेट इस्ट आधिकार है अपना इना गेप दी करने socio करने का पूरा अदीकार मागार्स को नुम सैंस का घेंस्ट्व जाएंग अग को समझे। बटो, Christian missionary को लग रहा था, Christian community को लग रहा था, कि भाई, right to propagate है, तो हम forceful conversion में करा ही सकते हैं, दल्ल कट गया, दूसरा देखो, equal freedom of coincides, belonging to each man, यहीं कि सब को coincides का अधिकार है, सब को freedom है coincides का, है ना, and he has the freedom to choose and hold any faith, जो भी मन कर रहा है, उसको faith, उसको अपना willingness होना चाहिए, मार जबरदास्ती कोई, force, fraud, inducement, alarmant से करवा रहा है, तो फिर वो गलाच चीज है, he can of course, voluntary, voluntary way to add up कर सकता है, दूसरा religion को, मगर force, fraud, inducement, alarmant, यह नहीं होना चाहिए, जो free consent है मारा, जो freedom of coincides, कहीं ने कहीं, उसका violation हो जाएगा, जी, यह आप convert हो गए, आप कल हिंदू थे, आप Christian बन गए, और वो भी force से, fraud से, inducement से, तो फिर आपका freedom of coincides रहा कहा है, इसलिए, जो good be convert, यह ने कि जो converted आदमी है, तो उसका कहीं ने कहीं, freedom of coincides, wallet हो जाएगा, इसलिए Christian missionary कहा गया, Christian community कहा गया, कि यह जो तुम दलिल ले के आए हो, कोई काम का दलिल नहीं है, rejected है, भागवे हां से, और जो odysia का जो law है, जो MP का law है, वो क्या है, constitutional है, उसमें कहीं कोई दिक्रत नहीं है, बहुत सुंदर है, कोई problem नहीं है, समझ यह बात क इवन एजुमिंग डाट पर्टिकुलर ले, चलो मान के चलते है, चलो दो बहुत सुंदर, चलो मान के चलते है, एक hypothetical situation दिया, कि मान के चलो की चलो ठीक है, हार religion के पास, प्रोपगेट के करड़ेगा तरीका हाँ, जिसमें कनवर्जन भी है, मान के चलते है, कि कनवर्जन प पास भी तो अधिकार है, देखो, इस्टेट has the right and duty to intervene, if such activity of convergence, यदि कोई भी कनवर्जन हो रहा है, जिसके वैसे public order के अगेंस्ट हो रहा है, मौल्टी के अगेंस्ट हो रहा है, हेल्थ के अगेंस्ट हो रहा है, या दूसरे जो दिया गया है, आपका fundamental rights, उसके अगेंस्ट ह आपका fundamental rights, इसलिए तुम convergence वाला चीज भी होगा, इस्टेट आगा मना कर देगा, गलत हो रहा है, या पुब्ली क्योस हो जाएगा, एक धर्म आदमी का convert करेगा, फिर दूसरा धर्म आएगा, फिर दूसरा आदमी का convert करने के लिए, तो क्योस मज जाएगा, पब्ली का उट मना कर देगा, इसलिम को रहा है, थीजुरा पूरा पूरा पूर्लिक पीस का ब्रिच हो जाएगा, अप्यूरू एगर दर्म में आओ, फोर्स, फ्राउड, इंडूस्में, और्में, सभी जाएगा, पूरा अपूरा बर्बाद हो जाएगा, तो hypothetical situation में यह पॉसीबल नहीं, एक तो ऐसा है नहीं है मैं यह हम दे भी दे तो फिर भी इस्टेड इंटर्वीन करके मना कर देगे उसको लोग क्या लॉजिक है ठीक है जब घर वापसी बला दिखाया गया कि जो हिंदू कनवर्ड हो के चलेगे दोसरे में वो घर वापसी कर सकते उसके लिए रिचोल सब हो नहीं होना चीक करमर जान ठीक करमर जान वेरी बैड जो दादा पर दादा से जो फॉलो करते आये हो अधर अगनोस्टिक बन कर रहो ने एथिस्ट बन कर रहो चुप चाप सांत इस से धर्म क्यों हो चेंज करना हो हाँ धर्म विलिंगली चेंज करो तो दूसरा भी से फिर यहां पर यह भी बोलना पड़ेगा मैं किसी के प्रेसर मने होना चाहिए देखो तो इस्टेट वास देर्फोर इसलिए स्टेट को कॉंस्टिशिशनली कहा गया कि पब्लिक आउडर आपको मैंटेन करना है इस तरह का जो कनवर्जन है गलत तरीके से दिकनवर्जन हो रहा है फोर्स फ्राउड इंडूस्में अलवर्मेंट से तो बिल्कुल इस तेट इस तरह कनवर्जन को पेनलाइस कर सकती है और प्रोहिबीड कर सकते रोख सकती है समझें दो वही लिखा गया तो इस एक्जेकली MP सबको रिजेक्ट कर दिया सब्रिम कोट ने होप सब बच्चे लोग समझ में आगया होगा तो पिछले क्लास में हम लोग सब्री मला वाला इसू देखे थे एक कॉंटेंपरेरी इसू और एक इसू यह वाला भी देख लिए कनवर्जन वाद दो इसू हो गया अब आते हैं शेक्ट वाहती odd ZiSi झैर्ट श 워्टी जी है का आटिकल तुण दूटीश सब गाया थाइटल में इसाप से क्वंज लोक समझा मुँए आपक्स यह वर्य religious denomination or any of its sections shall have the following heads एनि कि जो भी religious denomination आप पुछो इसार denomination का मतलब क्या है तो denomination can be many thing, denomination का मतलब हो सकता है, temple भी हो सकता है trust भी हो सकता है, समझें, trust होता है न जी, वो भी हो सकता है जिस community के लिए, जिस धर्म के लिए बनाया गया हो तो जितने भी religious trust है, या religious institution है, ठीक है तो उसको यह सभी अधिकार है, क्या क्या अधिकार है, नमर यह देखो right to establish and maintain institution for religious and charitable purposes के लिए यहनि कि उसको पुरा अधिकार है कि इस तरह का institution बना सकता है religious purpose के लिए, जैसे गुरुदारा बन गया, religious purpose के लिए और charitable purpose के लिए, charitable purpose के लिए बन सकता है कि लोग आएगा, लंगर खाएंगे, लोग जाएंगे या कुछ, अच्छा, charitable मतलब कुछ पानी उनी पिला रहा है, कुछ खाना के लिए, इस तरह के लिए हर एक religious institution को, मतलब हर एक religious community को यह दिकार है मैंने सुनों में कहा था कि आर्टिकल 25, individual freedom of religion, individual right of freedom of religion मगर जो आर्टिकल 26 है, वो collective है, community को दिया आता है कि आप अपना temple खुद स्वह maintain कर सकते हैं आप अपना trust खुद maintain कर सकते हैं, चाओ charitable purpose के लिए हो, चाओ अपना religious purpose के लिए हो आया समझ में बचलो, नमब वान समझ में आगया न, establish करने का अधिकार है, maintain करने का अधिकार है, आपका institution चाओ वर वीजिस purpose के लिए हो, charitable purpose के लिए हो दूसरा क्या है, कि right to manage its own affairs, यहीं कि अपना जो internal day to day जो activities होगा, काम करने का तरीका है, वो खुद ही आप maintain कर सकते हो, इसे मालोगी एक temple है, टेंपल में दिन भर का अपना चरिया होता है रहे जी, दिन भर का, राद भर का अपना चरिया होता है, सुबा उठना, पुरिस्ट का पुजा, फिर वहां पे बहुत सरा पुजा पाट, गाना बजाना, बहुत तरह का बात है की नहीं है, वो खुद ही maintain कर सकता है, अपना, कर सकता है उसी religious का people कर सकता है तो religion to manage its own affairs अपना affairs आप स्वें कर सकते हो right to own and acquire movable and immobile property यानि कि आपका जो movable property मोईबल property का मतलब कर जो जैसे पैसा हो गया पैसा एक जगा दूसरे जगा जा सकता है न जैसे gift हो गया एक जगा दूसरे जगा जा सकता है न तो वो movable property इमोईबल property का मतलब का है जैसे land एक जगा दूसरे जगा नहीं जा सकता है तो movable property और immobile property दोनों को ही वो क्या कर सकता है manage कर सकता है acquire करके रख सकता है अपने अपने लिए अपने collective चीज के लिए last one देको right to administer such property और हां और उस तरह का property के ऊपर भी वो काम कर सकता है but law के हिसाब से अपने मंस ने law में जो चीज दिया गया है तो law को देखते हुए उस property को administer करना है उस property को पर काम करना है उस property को देखरे करना है उसको administer करना है उसको manage करना है ये चार चीज अधिकार है article 26 के अंतर गए तो हम कह सकते कि article 26 का है broad चीज है जिसमें पूरा इजाजत है कि जो भी रिलियस कम्यूनिटी के आप लोग हो अपना जो इंस्टिउशन स्वें मेंटेन कर सकते हो ठीक इस्टेट इंटर्वी नहीं करेंगे महा अर्था सेम टाइम सब्जेक्ट्ट वू सर्टन रिस्टिक्शन भी होगा बच्चे लोग है ना देखो तो आर्टिकल देखो वही लिखा कि आर्टिकल 25 गैरेंटी देता है राइट्स अफ इंडिविजोल्स को अबट फ्रीडम ऑफ रिलिजन बट आर्टिकल 26 क्या है कि यह राइट्स देता है रिलिजियस डिनिशन को कहने का मत्तों कि कलेक्टिव फ्रीडम ऑफ अनि कि सब हिंदू को दे रहा है एक साथ समाझ के बचे लोग तो लाइक दा आर्टिक जैसे हमने देखा ना कि आर्टिकल 25 भी तो उसमें भी रिजनेबल रिस्टिक्शन था तो सिमिलारली आर्टिकल 26 में भी सब्जेक्ट तू सटन रिस्टिक्शन है जिसे पॉब्लिक औ पॉब्लिक ऑडर पॉब्लिक मरिल्टी एंड हेल्ट नहीं करें है यह न फिल्कुल एक भी नेटीन हो गया तुंом रंदिर जा रहे हो मना किया जा सकता है तूंको मन्दिर से अर्वहां मैनेजमेंट क काम कर रहे होbahnा किया जा सकता है उस में इस्टेट करके सो कलकि मैश्मे यह आया, देखो वही तो मैं बोल रहा हो ना, अब religious denomination word दे दिया क्या, अब फिर इसी स्कोल एक confusion, कि religious denomination का legal term क्या होगा, उसका meaning क्या होगा, नहीं, अब layman perspective क्या बोल दे, कोई भी trust हो सकता है, कोई भी temple हो सकता है, अब temple का मतलब जिसमें गिरजाघर भी मैं बोल आओं, और the supreme court held that religious denomination must satisfy three conditions, यदि किसी भी institution को religious denomination बनना है, तो उसके लिए तीन condition follow करना होगा, कितना condition, तीन condition, पहला condition क्या है, देखो, it should be a collection of individuals who have system of belief, which they regard as the conducive to the spiritual well-being, जैसे example देखो temple, temple में बहुत साय लोग का belief है, यदि कि वही religious denomination हो सकता है, जहां पे बहुत साय लोग का belief हो, और वो belief इसलिए ता कि उसका spiritual well-being हो सके, यदि कि वहां जाके, मंदिर में जाके, कि कितना mind बहुत अच्छा हो जाता है, हाँ ज इसलिए है, को इंडिविजुल का नहीं हो सकता है, जैसे मालो कि हमने कोई भगवान को create कर दिया दे माकस से, और हम बना दिया वो चीज, और हम बोल रहे हैं कि वह क्या है, मेरा religious denomination हो इसा नहीं हो सकता, इदि कोई भी बन रहा है, religious denomination तुम उसको बोल रहे हो, status दे रहे हो उसमें collective लोग का belief system होना चाहिए, केवल एक ही हिंदू नहीं पहुचना चाहिए, वहाँ सब type के लोग पहुचना चाहिए, ताकि मंदिर को देखने के लिए, मंदिर में पूजा करने के लिए, बास समझे है, नमो बान, दूसरा क्या है, it should have a common organization, organization एक ही होना चाहिए, अब अब ऐसा नहीं कि बना लिए और पचास organization उसे समझे है, no, एक जिसे देखो, होता ना बच्चे लोग, तुम लोग बावाधाम जाते हो, कहीं pilgrimage जाते होगे, तुम लोग या नहीं भी जाते हो, तो समझ सकते हो, कहीं pilgrimage जाओगे, तो बहुत तरा का धरम साला सब में मिलता है तो एक इन organization होना चाहिए, एक चीज़ चलाने के लिए 50 organization रखोगे, तो फिर तुमारा ये character match नहीं करेगा, फिर religious definition नहीं माना जाएगा, जिसे कोई भी मंदिर देखोगे, तो मंदिर का अपना ही organization होता है, जिसे गाहितरी परिवार का देख लोग, अपना ही organization है, है किने, ह इस्टेट लेबल पलग हो सकता है, मां common तो सेमी होगा सबका, तो जोगो, it should have a common organization, number two, तीसरा क्या है, जोगो तीसरा खास है, कि distinctive name होना चाहिए, जिसे एक religious institution है, तो उसका अपना एक नाम भी होना चाहिए, गाहितरी परिवार, काले इस्थान, नाम होना चाहिए, उसका, परतल उसका कोई नाम ही नहीं है, तो नाम होना चाहिए, it should be designated by a distinctive name, एक खास unique name होना चाहिए, वो नेम फिर दूसरे के साथ conflict नहीं होना चाहिए, बाद समझ ले हो ना, तो यह तीन यह धी character match कर गया, किसी भी denomination में, तो उसको religious denomination कहा जाएगा, as per article 26, तो देखो, यह तीनो criteria को लोग है, तो Supreme Court ने कहा कि, राम कृष्ण मिशन और अनन्द मार्ग, यह religious denomination है, जबकि, हाँ, यह Hindu religion के अंदर religious denomination माना जाएगा, जबकि अरविंदो जो society है, तो चलता है, वो religious denomination नहीं है, क्यों, क्योंकि spiritual well being होना चाहिए, collections of belief उसमें attach होना चाहिए, religious denomination, आया समझ मे तो बचलों बहुत गहराई वाला चीज है, आटिकल 26, वो तीन करेक्टर जब तक नहीं होगा, तब तक तुम नहीं कह सकता हो कि, यह religious denomination है, चलता है, आगे देखते है, आटिकल 27, आटिकल 27 क्या है, यह भी देखो, राम किशन मिशन हो सकता है, हिंदू फोल्ड में, वो religious den ली, 25 वी है, 26 वी है, 27 वी, देखो, आटिकल 27 कहता है, कि no person shall be compelled to pay any taxes for the promotion और maintenance of any particular religion और religious denomination, यानि कि को भी आदमी को मजबूर नहीं किया जाए, टेक्स पे करने के लिए, ताकि उसका धर्म का परचार हो जाए, स्टेट के तरफ से, या उसका religious denomination को इदी मेंटेन करना है, त उसको को भी tax pay करने की ज़रूत नहीं है सरकार को, आना ही सरकार मजबूर कर सकती है, tax और fee दो अलग चीज है, मैं भी बता देता हूँ, tax अलग चीज है, fee अलग चीज है, मैं थोज़ देर में बताऊंगा, तो tax और fee अलग चीज है बच्चे लोग, तो इसमें क्या, article 27 में क कि कोई भी धर्म को परचार करने के लिए कोई भी रिलिजिएस डिनियुनेशन को प्रैक्टिस करने के लिए इस्टेट कभी भी फोर्स नहीं कर सकती है टैक्स के लिए आया समझ में आ दूसरे सब्स में कहा जाए इस्टेट should not spend the public money collected by the way of tax, एक रिलीजन को बढ़ावा देने के लिए कब भी भी खर्च नहीं कर सकती यह बात में सब रिलीजन बढ़ावा रहा है तो पबलीक का जो एक शिकर है पबलीक का मनी मनी यह जो करेक्क करती है बच्च लोग यह फिर वही इस्टेट का बात किया गया गया है जो मना 195 12 में दिया गया है कि जितना भी इस्टेटक डेफिनेशन होगा फुरेरे मु hij Di k strong in Gêmes सकता है अभी हम लोग लेमेंट में बोल रहे होते हैं कि इस्टेट गवर्मेंट और नेशन गवर्मेंट मैं इस्टेट का डेफिनेशन दिया गया है वो कभी भी पॉब्लिक मनी जो किया हुआ चीज है उसको किसी भी रिलीजन को प्रमोट करने के लिए यूज नहीं कर सकती ह पैसा आया समझ में न तो यह पर संग के उपर लिमिटेशन के आदमी नहीं दे सकता है अपना प्रमोट और स्टेट का जो लिमिटेशन आगे दखो इस प्रविजन प्रविजन प्रवीट्स दा स्टेट फॉम फेवरिग दखो यह प्रविजन इसलिए लाया गया ताकि एक रिलिजन का फेवर ना करें दूसरी रिलिजन को लेकर संगर्साइब तक यह सकता है ना प्रेटर ना कर सकता है नहीं संपोर्ट कर सकता है एक रिलिजन को ओभ द अदर रिलिजन इसमılda 아니라 इसका मतला फैनता सक्टाय पैसलितuba लिजन आपबसू सब प्रविव करना चौन तो खर्च कर सकती है, मा एक religion पर खर्च नहीं कर सकती है, तो पूछे एक IMC कि मभा पूछ सकता है सब सबस्वाल सो, एक religion पर फेवर नहीं कर सकती है, मा हर religion के लिए खर्च करना चाहिए तो कर सकती है state, हाँ, आप देखो यहाँ पर दूसरा चीज है, चौथा नमर चौकाने वाला चीज है, this provision provides only a levy of tax, not a fee, क्या है यह बाद, आर्टिकल 27 में कहा गया कि state tax नहीं उठा सकती है, for the promotion of any religion, नहीं, नहीं जो tax collect की है, नहीं वो tax से किसी एक धर्म को परचार कर सकती है, यह परचार भी करना होगा तो सब धर्म का परचार करना होगा, तो तो देखो इसमे state को प्रविट किया गया tax उठाने से, अब फीज उठाने से नहीं, फीज अलग सीजे, जैसे example देखो, simple simple समझो, अब अनात यात्रा होता है, तो अब अनात यात्रा होता है, तो service कितना प्रभाइट होता है बीच बीच में, वहाँ पर आर्मी में बेठे रहते हैं, तुमको पानी फिर में मिलता है, तुमको बहुत कुछ मिलता है, तो उस समय state fee ले सकती है, क्योंको fee जो ले रही है, वो fee तुमारा धर्म को परचार करने के लिए ले रही है, वो administration के लिए ले ले रही है, that point to be noted, this is because the purpose of fee is to control the secular administration, जहां में कोई धर्म का बात ही नहीं है, administration, secular administration को को क करना नहीं है, जिसे अमरनाथ यात्रा हुआ, तो लंबा यात्रा होता ना जी, लोग जाते हैं, तो अलग अलग जगा तुमको facility मिलेगा ना जी, उसके लिए state can go for the fee also, state fee उठा सकती है, उस community से, जिसका हो रहा है, जा रहा है लोग सो, या जो individual जो जा रहा है, पैसा उससे म मांग लगी है, thus, तक वहीं लिखा कि, thus, if he can be labied on pilgrims, जो जाते हैं, सब धालो लोग जो जाते हैं, लंबा लंबा, जो pilgrims जाते हैं, उसको pilgrims कहते हैं, pilgrims उपर लगाया जा सकता है, क्यों, after all, तुमको safety मिल रहा है, तुमको security मिलना है, आ उसके लिए 10 जबान को खड़ा किय पैसा चाहिए न उसको, अलग से, तो उस case मां जावी नहीं कि state हमेशा लेगी, मां state ले सकती हैं, similarly, if he can be labied on the religious endowments for meeting the regulation expenditure, और similarly, labied तुम्हारा religious endowments भी हो सकता है, यानि कि इस तरह का trust उस पर भी हो सकता है, for meeting the regulation expenditure, यानि कि expenditure खर्च हो, ठीके दा, मतलब expenditure खर्च हो, उसके लिए, इतना इतना खर्च हो, उसके लिए Levy लगा सकती है, but जो Levy लगा जो हो हो, चाहे volunteers deem paranımischen पर लगाया जा रहा हो, चाहे तुम्हारा उस पे लगाया जा रहा हो, इंडिविजुल पे लगाया जा रहा है, पट वो रिलिजन का परपस से नहीं लगाया जा रहा है, वो किस परपस से लगाया जा रहा है, तुम्हारा सेकुलर अड्मिनिस्टेशन के लिए लगाया जा रहा है, वो मैनेजमेंट क 26, 27, 28 आई यही secular feature है Indian constitution का इसी को परके नहीं आ रहा है कि state कभी भी वो नहीं कर सकती है पक्च बात नहीं कर सकती है एक religion को लेके तो देखो आर्टिकल 28 क्या कहता है No religious instruction shall be provided in any educational institution wholly maintained out of state fund एनी कि state 100% support कर रहा है किसी भी educational institution को समझे नहीं किसी भी college को या university को एनी इस्टेट 100% पैसा दे रही है तो वहाँ पर कोई religious instruction नहीं हो सकता है religious instruction समझ रहा हो ना मतलब वहाँ पर yes, Hindu का अपना code नहीं हो सकता है कोई Muslim का अपना code नहीं हो सकता वहाँ पर उर्दू नहीं पढ़ाया जा सकता जबर्दस्ती उर्दू नहीं बोला आ सकता वहाँ पर संस्क्रीट जबर्दस्ती नहीं बोला आ सकता वो सब के लिए है तो no religious instruction कोई religious instruction नहीं हो सकता है कहाँ पर उस educational institution में जहाँ पर इस्टेट 100% फंट दे रही है हाँ मार देखो इसमें तुमको बहुत कुछ मिलागा इसमें देखने के लिए However, this provision shall not apply to an educational institution administered by the state but established under any endowment or trust requiring imparting of religious instruction in such institution क्या बोला गया है यहाँ पर define किया गया कि educational institution और कितने टाप के हो सकते है वो educational institution जो administered तो इस्टेट कर रहा है मा वो established by trust करो वो established by endowment group में तो वहाँ पर बच्चे लोग वहाँ पर इस्टेट जबरदस्ति नहीं कर सकती कि तुमको नहीं देना है वहाँ पर रिजियस instruction हो सकता है क्योंकि उसी type के लोग के लिए बनाया गया हो जिसे मालों की Muslim संस्था बनाया गया भाले इस्टेट सपोर्ट कर रही है भाले इस्टेट एड्मिनिस्टर कर रही है उपर से सेलेबस क्या होना चाहिए मां अंदर का जो मीडियूम अफ इंस्ट्रक्शन है वो मुस्लिम खुदताय कर सकता है या फिर हिंदू खुदताय कर सकता है या फिर दुसरे वाले क्लास वाले लोग कुदताय कर सकते है कि आया समझ में चीज हावर इस प्रोविजन सेल नट अप्लाइट टू यानि कौन सा प्रोविजन बोला जा रहा है कि रिलिजियस इंस्ट्रक्शन नहीं होना यानि कहने का मतलब क्या कि रिलिजियस इस्ट्रक्शन हो सकता है उस एजुकरिशन में जहां पर इस्टेट कि रिलिजियस इस्ट्रक्शन हो सकता है जैसे गुरुकूल हो गया हिंदू का तो गुरुकूल में भाले इस्टेट उपर से अड्मिनिस्ट्र कर रही कि टीचर कैसा होगा क्या सब्जेट्स होंगे मां जो संस्क्रीट पराना है नहीं हिंदू कूट पराना हुँए अलाओ अदिन करेंगा अधिन करेंगा टीचर हो सकता है विद्यार्ती हो सकता है समझें ना फदर नो परसन एटेनिंग एडिश्यू के इस्टेट का पूरा रिकॉगणाइज़ है या फिर एड्मिलाइस टेट्स टीक है तो जरुई नहीं है कि सब रिलिजियस इंस्ट्रक्शन य प्राषना नहीं करना चाहता है क्यों कि मुस्लिम धर्म से आता है तो उसको मजबूर नहीं किया जा जोडने से क्यों आप्टर वो मुस्लिम धर्म से आता है वा समझ रहे हो ना एधी ऐसे के सी माइनर है बच्चा लोग चोटा साल का बच्चा उसको पीता जी से पूछ उसको गार्जन से पूछ हो समझे नहीं करना है तो फादर मदर से पूछना पड़ेगा उसको गार्जन से पूछना अब यहां पर तुमको बहुत अच्छे सा रखे दिया बात को कि जो भी आटिकल 28 पढ़े हो बच्चो लोग यहां से यह समझ में आता है कि 4 तरह का एजुकेशनल इस्टीशन होता है कितने तरह के 4 तरह के एजुकेशनल इस्टीशन होते हैं पहला क्या है कि ऐसा एजुके सब्सक्राइब तो अपने पर्टिकुलर सेक्शन पीपल को लेकर करेगा वहां पर इंस्ट्रेशन करवा दिया इस्टेट ने मतलब क्या होता है इस्टेट ने रिस्टेशन करवा दिया इस्टेट कोई रोल नहीं हो उसके बाद्स रिकोनाइस करने तक रोल है गया है वल्द Commission मिलना बॉन सब्सक्राइस दुर्णा कि इस्टेट के वह एडंशिन कर रहा है और वह सेट्र। टरस्ट ने कर रहा हुआ कि सोट इस्ट flaॉब सब्सक्राइब कर दिया उसका सब्सक्राइब कोई बात नहीं है अच्छा होता क्या है कि फंड भी दे रहा है इस्टेट उसको चाट टाइप का अब देखो यहां पर तुमको समझ में आएगा तो एमें देखो एमें कि वहां पर रिलिजिस इंस्ट्रक्शन कम्प्लिटली प पूरा पैसा दे रहे हैं तो हर पॉलिक का हुआ अहर पॉलिक हिंदू मुस्लिम को भी धर्म हो सकता है बी देखो यहां पर बोले ना कि वहां पर रिलिजिस इंस्ट्रक्शन परविटेड है अपको बात समझ में आ गया ना तो यह चार्ट टाइप का इंस्ट्यूशन अब तो आओ थोड़ा सा दिमाग खुल जाएगा तुम लोग का जब contemporary इसू देखो गे तभी समझ में आगा अच्छा से यह चीज तो चार्ट तरह का एजुकेशनल इंस्टिशन हो सकता है बच्चे लो कहां कहां एलाओड है कहां कहां एलाओड नहीं है तो अब आज समझो चलो वो खतम होगे अब यहां वे बाद समझते थोड़ा सा contemporary issues अब हुआ क्या दखो पर लेमेंटम में समझते हैं के इंदर भी द्यालाय में अलग पूज additive करिकूलं टीचर सब बहुत बैस्ट है टुर देखो इसमें मामला क्या है कि हर धर्म के लोग जाते हैं तो इसी तरह पूजा पाठ करते हैं वहाँ पे संस्कीर इस लोग चलता है हनुआ चलता है बहुत तरह की चलता है इसे कैसे आप वो परतना करवा सकते हो आप सुप्रिम कोड में यह मामला पहुंचा और उसके बाद एक क्या क्या हुआ है तो समझो सुप्रिम कोड ने सवाल पूछा यह जो रिवाइज एजुकेशन कोड जो लाया गया था उस समय चाल पालम सार पहले की बात इस कोड के अंतरगत क्या था कि सब को प्रातना करना है वही फोल्डेर पाम से संस्कीत और हिंदी वर्सिस होगा आख प्रेयर करते बाग आख बंध होना चाहिए ऐसे होता है हम लोग प्रियर किये हैं कि यह सेंट्रल गौर्मेंट को कहा कि आप जो यह रिवाइज कि इसे क्या है कि संस्कीत में हिंदी में भर्सिस पढ़ना होगा फोल्डेड आर्म्स के साथ हाफ हैं क्लोजड आइस होना चाहिए मौनिंग एसमेली में और यह ऐसा नहीं करते हो यह कोई बच्चा बोले कि नहीं है मेरे रिलिजियस इंस्ट्रक्शन के खिलाप है हम इसला सब्सक्राइब आरा है समय बच्चे लोग हां तो देखो जो बेंच जिसमें नडिमन खुद हिंदू नहीं हो दोसरे समास से आते हैं उस समय आप तो खेड़ जाज रिटायर हो गई है उन्होंने कहा है कि इस तरह का फाउंडएड पीटिशन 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 जो है प इन्पॉर्ण इसु को लेके आता है सेकुलरी स्टिट के बारे में लेके आता है इसुस को उठाता है उजिस सपोस्ट्ट्व है नो डिलीजंटिट नहीं होना चाहिए यहां पे विद्यार्थी लोग को जो कि अलग-अलग धर्म से आते हैं डैवर्स फेश से आते हैं बिल रहा कि हिंदू रिलीजन के नाम पर हिंदू रिलीजन का जो प्रेयर कर वारे हो और नहीं करेगा तो पनिस्मेंट दे रहे हो तो यह गलत चीज बेंज ने का है मेरा ऐसा मानना है मेरा यहां पर थोड़ा तरक लग जब सेकुलर स्टेट है हमारा तो हमें पूरा अधिकार होन और बहुती चोकरना होके प्यार से बुद्धिस्ट प्रेयर करते थे हम लोग तो हमने तो कभी आपोस नहीं किया हमारी स्कूल में भी होता था इधी कंट्री डैवर्स मेरा ओपिनिन डिफरेंट है यहां पर इधी कंट्री डैवर्स है तो पूरा जानने का अधिकार होना चाहिए हां इसमें कह सकते कि सर खाली हिंदू का ही हो रहा तो मैं कहूंगा कि नुख और भी धर्म के डाल दो मुस्लिम धर का भी सीखे किश्चन धर्म का मिसीखे और बुद्धि जयंका भी सीखे वो दिन बांधो जिसे हम लोग को हुआ करता था कि फ्रैडे फ्रैडे होता कि दिन चरिया आपका बैड़ा रहता है बासम यह मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है देखो अब यहां पर संदो तो सुप्रिम कोड ने नोटिस जारी किया कहा कि यह जो रिवाइज अजुकेशन कोड है के इंदर भी द्याला का यह आर्टिकल 19 को वालेट करता है तरह का हों सकता है पहला इंस्टीशन क्या था कि जहांपर इस्टेट 100-80 प्रसंट करें तो वहां पर कोई भी रिटिस इंस्ट्रक्षन नहीं हो सकता है वह प्रेयर जो है संस्कीट वाला वर्स वह कहीने कहीं इंस्ट्रक्शन नहीं है जो कि गलत है कहीने कहीन आर्टिकल 21 28 क्लॉज 1 को वोईलेट करता है आर्टिकल 19 को भी वोईलेट करता है जगओ मामला तो यह केंदर भी दयाला जानते हो कि अब तो यह बदल गए नहीं है ministry of human resource development नहीं है ministry of education है तो ministry of education के अंदर आता है ठीक है जो education minister वो chairman होते हैं इसके में रहते हैं में रहेंगे और यह लगभग 50-50-50-60 साल से चल रहा है समझें यह world largest chain है educational institution का जो कि हमारे country में अलग-अलग North East से लेके South India से लेके जमू कस्मिर से लेके हर जगा ही फैला हुगा एक इंदर विद्याल एक्चुली यह लोग के लिए था जो लोग transfer होते हैं ताकि आर्मी वाले लोग के लिए होगे यह सेवा वाले जो लोग देते सर्विस में होते हैं उन्हों के लिए एक्चुली कि जब ट्रांसफर होगा इन्हों का रिपीटेटर तो कहीं तो उन्हों का बच्च पाडिटिक्स है तो बहुत लिए के तो इसंटंकर के लिए ट्रकिल नहीं का में है कि वाई विद्यार्ति किसी भी सबाड़ा मंप्रीकर बन थे को है Remember a см Marty Mhm सब को फुरियर करना है तो आल थीजर सेर दे गलेक्टिम रसपांस लिया और टीचर का काम यह कि झाला की हानी किया आद ख़दा किया किया जोड़ा कि चेल बहुत है यह जो रिवाइस कोड वो अपने आप में विवाद है एस पर दपीटिस समझ पारे हो ना एनिस्टुटेंट फेलिंग टूडू वही बोला कि दिखोई विद्यार्ति नहीं करता है प्रेटिक से नहीं करता है संस्कीत वर्स रिवाइस नहीं करता है हलमांचली साथ हिक से नहीं बढ़ता थो फिल फ्रंड फ्रंड फिल फ्रंड इंटार स्कूल सुपनें स्केया जाए जो कि गलत बात है तो पिटीशन ने कहा है कि ये इसे लोग भी तो होंगे बच्चे लोग और हम कर के आ रहे हैं इस तरह का प्रेय करवा के प्रैक्टिस करवा के कहीने कहीन जो सेंटिफिक टेंपरमेंट होना चाहिए वह सब लूज हो रहा है यह एक तरफा ओपिनियन है यह बिसाड़ प्रैक्टिस इस ऑप्स्टेकल कहीन कि इससे सेंटिफिक टेंपरमेंट डैवलोप नहीं होगा विद्यारती में क्यों कि विद्यारती होई गौड का कॉंसे उसमें चलेगा तो उसमें ज्यादा बिलीब होगा इन फैक्ट ऐसा होना चाहिए कि विद्यारती लोग में सेंटिफिक लॉजिक आना चाहिए विद्यारती लोग में के बाद होता है कि आप देखो जो भी पिटिशनर हो ठीक है भाद भूमी से जुड़ा हुआ आदमी होगा तो o कि आहिक बिएप अब भी प्रियर्ण गलत नहीं सकता है अब तो कहड़ी है मुई शना कणकी क्यों करके भी सेंटिंद्ट करेंस संटीफिक टेमर्मेंट उ तो इस दालिल यह भी कि इससे संटिफिकक टेंपर मेंट किम हो यह जाएगा इस तरह का प्रैक्टिस प्रेयर करवाना कहीं न कहीं खाली सुपर नेचुरल को ही वो मानेगा कि भगवान है भगवान बचा देंगे ठीक है राधर वो प्रैक्टिकल सलूशन लेकर नहीं आएगा जो कि उसको चाहिए एक्टुली लाइफ में जीने के लिए देखो प्रफे जो भी हो आर्टिकल 28 तो समझ में आया ना आर्टिकल 28 का मतलब क्या होता है तो के भी को लेके ये ममला आया था उस समय दैसेट कंप्लिटेट